केंद सरकार खरीफ सीजन के लिए लगतार किसानं को अलर्ट कर रही है अब पिम फसल बीमा यूजना को लिकर सरकार ने किसानं को सतल किया है दरसल कृषी क्रेडिट काड यानि केसी सी धारक किसानों के लिए फसल बीमा कराने की अंतिम तारीख बढ़ा दी गई है अब किसान अपनी फसलों का बीमा 25 अगस 2024 तक करा सकते हैं इससे पहले ये तारीख 16 अगस 2024 थी बड़ी संख्या में किसानों की रजिस्ट्रेशन पूरा नहीं होने के कारण सरकार ने फसल बीमा कराने की तारीख को आगे बढ़ा दिया है प्रधान मंतरी फसल बीमा योजना के आधिकारी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इस फैसले की जानकारी दी गई है सरकार किसानों को खरीब फसलों का बीमा कराने के लिए और समय देना चाहती है ताकि किसानों को बहतर सुरक्षा दी जा सके सरकार ने किसानों से अपील की है कि वो 25 अगस तक अपनी खरीव फसलों का बीमा करवा ले और इस मौके को ना चुके इसके अलावा पीम फसल बीमा योजना के तहट रेजिस्ट्रेशन की अंतीम तारीक 6 राजियों त्रिपुरा, असम, करनाटक, धारकन, तमिलनाडू और पूडुचेरी के लिए भी बढ़ा दी गई है इन राजियों के किसान अब 31 अगस 2024 तक योजना के लिए रेजिस्ट्रेशन करा सकते हैं ये फैसला उन किसानों को राहत देने के लिए लिया गया है जो समय पर रेजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाए अगर आपने भी अभी तक अपनी फसल का बीमा नहीं कराया है तो जल्दी ये काम निप्टा ले और इस योजना का फायदा उठाएं फसल बीमा कराने के लिए किसान अपने नजदी की बैंक में जाकर आवेदन कर सकते हैं इसके अलावा पीएम फसल बीमा योजना की ओफिशिल वेबसाइट pmfby.gov.in पर जाकर भी ओनलाइन रेजिस्ट्रेशन कर सकते हैं योजना से चुड़ी जादा जानकारी के लिए किसान हेल्पलाइन नंबर 14447 पर कॉल करके संपर कर सकते हैं अब जान लेते हैं पीएम फसल बीमा योजना को लेकर खास बाते आपको बता दें कि इस योजना की शुरुवाद 2016 में हुई थी प्राक्तिक आपदाओं से बरबाद हुई फसलों के कारण किसानों को नुकसान से बचाने के लिए मुआवजे के रूप में वित्तिय मदद दी जाती है इसके साथ ही किसानों को आधूनी क्रशी तरीकों को अपनाने खाद्य सुरक्षा फसल वीविधी करण के लिए भी प्रोसाहित किया जाता है भारा सरकार ने पिछले 9 सालों में इस योजना के तहट 8,918 करोड रुपए किसानों को दिये हैं इस वीडियो में इतना ही खेती किसानों से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहें किसान तक अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक जरूर करें अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और नोटिफिकेशन पाने के ले बेल आइकन भी दबा दे किसान तक खाना है तो उगाना है